आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर मैं प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा बहुलक जैव निम्नीकरण बहुलक है, ठीक है। साथ में दोस्तों यहाँ पर हमें चार विकल्प दिए गए हैं और हमें बताना है दोस्तों कि इनमें से हमारा कौन सा जैव निम्नीकरण जैव निम्नीकरण बहुलक का उदाहरण है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि ये जो हमारा जैव निम्नीकरण बहुलक है ये क्या होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो हमारा जैव निम्नीकरण बहुलक है इनमें हमारे क्या होते हैं दोस्तों, ये हमारे प्राकृतिक बहुलक होते हैं जो कि जीवाणुओं के द्वारा अपघटन होने के पश्चात हमें प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं दोस्तों इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी, प्राकृतिक बहुलक, प्राकृतिक बहुलकों का जीवाणुओं के द्वारा, जीवाणुओं के द्वारा अपघटन हो जाता है, जीवाणुओं के द्वारा अपघटन होता है, ठीक है। इन बहुलकों को हम क्या कहते हैं दोस्तों, इन्हें ही हम जैव निम्नीकरण बहुलक कहते हैं, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या होता है, ये जो हमारे प्राकृतिक बहुलक है ये जीवाणुओं के द्वारा अपघटित हो जाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों इनके उदाहरण कौन कौन से हैं जो कि हमारे जैव निम्नीकृत बहुलक में आते हैं, ये हम जान लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो हमारे प्राकृतिक बहुलक के उदाहरण है, जैसा कि दोस्तों हो गया हमारा स्टार्च, ठीक है, ये हो गया हमारा स्टार्च जो कि एक तरह से हमारा जैव निम्नीकृत बहुलक है। इसी तरह से दोस्तों होता है हमारा प्रोटीन, ठीक है। साथ में दोस्तों हो गया हमारा सेल्यूलोज, ठीक है, ये हो गया हमारा सेल्यूलोज। ये सारे हमारे किस में आते हैं दोस्तों, जैव निम्नीकृत बहुलक में आते हैं, ठीक है। अब दोस्तों साथ में हमें यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, हमें बताना है कि कौन सा विकल्प हमारे जैव निम्नीकृत बहुलक में आएगा। सबसे पहला विकल्प हमें दिया गया दोस्तों वो है पॉलीएथिलीन, ठीक है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि पॉलीएथिलीन का निर्माण कब होता है दोस्तों, जब हम यहाँ पर योगात्मक बहुलीकरण करते हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर योगात्मक बहुलीकरण की क्रिया होती है और हमारा जो एथिलीन है इसमें हम करते हैं योगात्मक बहुलीकरण की क्रिया, जिसके द्वारा ही हमें पॉलीएथिलीन प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये दोस्तों एक तरह से हमारा क्या होगा, संश्लेषित बहुलक का उदाहरण होता है। तो ये ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा, गलत होगा, क्योंकि हम इसे कृत्रिम तौर पे बनाते हैं, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर जो हमें दूसरा ऑप्शन दिया गया है वो है क्या, बेकेलाइट। तो दोस्तों हम जानते हैं बेकेलाइट का निर्माण किस तरह से होता है दोस्तों, यहाँ पर हमारा जो है संघनन बहुलीकरण की क्रिया होती है, ठीक है, जो कि हम कृत्रिम रूप से बनाते हैं। यहाँ पर हमारा फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड इन दोनों के संघनन के पश्चात प्राप्त होता है। तो ये ऑप्शन भी दोस्तों यहाँ पर गलत होगा क्योंकि ये हमारा कृत्रिम बहुलक है। यहाँ पर है दोस्तों हमारा प्रोटीन, और दोस्तों हमने देखा कि प्रोटीन हमारा क्या है, एक तरह से हमारे जैव निम्नीकृत बहुलक में आता है क्योंकि ये हमारा प्राकृतिक बहुलक है और साथ में जीवाणु के द्वारा अपघटित हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि ये ऑप्शन दोस्तों हमारे यहाँ पर क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर है दोस्तों हमारा पीवीसी, जिसे हम जानते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड के तौर पे, ठीक है। और इसका जो एकलक होता है वो होता है विनाइल क्लोराइड, और ये दोस्तों हमें किसके द्वारा प्राप्त होता है, योगात्मक बहुलीकरण के पश्चात प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी दोस्तों हमारा क्या होगा, गलत होगा, क्योंकि ये भी हमारा क्या है, कृत्रिम बहुलक का उदाहरण है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन सी है प्रोटीन, ये हमारे यहाँ पर क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा, जो कि एक तरह से क्या है, जैव निम्नीकृत बहुलक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।